अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही ज़बरदस्त shami kabab की recipe. उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी भी आपको बहुत पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलिएगा। तो चलिए फटाफट से अपना वीडियो स्टार्ट। तो देखिए यहाँ पे मैंने हाफ के जी मटन लिया है, जिसे मैंने इस तरीके से पीसेस में कट कर लिया है। इसे मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है और उसके बाद अब इसे हम कुकर में ऐड कर देंगे। तो ज़्यादा बड़े बड़े पीसेस नहीं लिया है मैंने, मीडियम साइज़ के पीसेस लिया है। इसे पूरा ही मैंने कुकर में ऐड कर दिया है। अब इसमें हम डेढ़ सौ ग्राम के करीब चना दाल जो होता है, इसे मैंने भिगोया नहीं है, बस नॉर्मली इसे वॉश किया है। तो डेढ़ सौ ग्राम लिया है मैंने यहाँ पे इसे। तो जितने देर में हमारे गोश्त गलेंगे उतने देर में हमारे दाल भी गल जाएंगे, तो इसलिए मैंने इसे पहले से फुला के नहीं रखा है। यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा लिया, जिसे इस तरीके से बारीक कट कर लिया है पीसेस में। और यहाँ पे दस बारह लहसुन की कलियाँ ली है मैंने, ये छोटे छोटे लहसुन की हैं कलियाँ हैं। और यहाँ पे दस मैंने सूखी लाल मिर्च ली है। अब सारी चीज़ें इसमें चली जाएंगी। अब हम कुछ खड़े गरम मसाले लेंगे। तो एक छोटा चम्मच मैंने ज़ीरा लिया है, छः से सात लौंग लिया है, चार हरी इलायची है और छः से सात कबाब चीनी है। एक मैंने बड़ी इलायची लिया है, एक तेज पत्ता लिया है, इसे भी हम ऐड कर देंगे। और इसमें हम डेढ़ कप के करीब पानी ऐड कर देंगे। बहुत ही झटपट बन जाती है फ्रेंड्स, ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता है। और एक चम्मच मैंने इसमें एक छोटा चम्मच नमक ऐड कर दिया है। तो इसे अब मिक्स कर लेंगे और बस कुछ भी नहीं करना है, बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है। आप चाहें तो दो तीन दिन के लिए इसे फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो अब कुकर का लिड लगा देंगे और गैस पे चढ़ा देंगे। तीन चार सीटी लगा लेंगे ताकि इतने में हमारे गोश्त और दाल दोनों अच्छे से गल जाएं। तो देख लीजिएगा कि आपके कुकर में कितना समय लगता है, क्योंकि हर की कुकर अलग होती है। तो सीटी लग चुकी है, फ्लेम ऑफ कर दिया था, इसका सारा जो प्रेशर था वो निकल चुका है। तो देखिए दाल और गोश्त बहुत अच्छे तरीके से गल चुके हैं, पानी नहीं है। अगर आपका पानी रह जाता है तो आप थोड़ा सा हाई फ्लेम करके इसे ड्राई कर लीजिएगा। और गोश्त भी बहुत अच्छे से गल चुके हैं, दाल भी बहुत अच्छे से गल चुकी है। तो अब इस एक बाउल में निकाल के इसे हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। तो एक बाउल में मैंने निकाल लिया और इतनी ज़बरदस्त और इतनी झटपट ये रेसिपी बन जाती है फ्रेंड्स कि आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इसे रोटी के साथ, दाल चावल के साथ बहुत ही मज़े की लगती है। ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और आप जब कभी तो मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। और देखिए इस तरीके से मैंने जार में ऐड कर दिया है। ये थोड़ा सा ठंडा हो गया था तब मैंने जार में ऐड किया है। अब इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए यह बहुत अच्छा सा मेरा ग्राइंड हो गया है। तरीके से मैंने सबको ग्राइंड कर लिया है। अब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने दो प्याज लिया है, दो मीडियम साइज़ का प्याज लिया था जिसे ऑमलेट कट में कट कर लिया है। एक मुट्ठी हरा धनिया लिया है और चार पांच हरी मिर्च ली है, इस तरीके से बारीक बारीक कट कर लिया है। और एक आधा नींबू लिया है यहाँ पे मैंने। अब ये सारी चीज़ें इसमें चली जाएगी।
और कोशिश कीजिएगा कि जो धनिया है वो एकदम फ्रेश ही लें, इससे बहुत अच्छी इससे टेस्ट आती है, बहुत अच्छी स्मेल आती है इसमें। तो एक आधा नींबू लिया है मैंने, इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पे हम चख के देख लेंगे, अगर नमक की ज़रूरत लगेगी तो हम फिर से थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, क्योंकि सारी चीज़ें गई हैं तो थोड़ा सा नमक की ज़रूरत यहाँ पे पड़ेगी। तो अब थोड़ा सा मैंने टेस्ट करके देखा है तो नमक कम लग रही थी तो मैंने हाफ चम्मच के करीब इसमें थोड़ा सा और नमक ऐड कर दिया है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है ताकि नमक और जितनी चीज़ें हमने इसमें डाली है सब अच्छे से मिक्स हो जाए। तो इस तरीके से राउंड राउंड शेप देंगे और थोड़ा सा फ्लैट कर लेंगे ताकि हमारी जो shami kabab एकदम शेप में बने। इस तरीके से कर देंगे ताकि ये एकदम देखने में भी अच्छी लगे। और देखिए हमारा इस तरीके से बन के तैयार हो गया है। कहीं से कोई भी क्रैक वगैरह नहीं है, एकदम स्मूथ बना है हमारा। तो इसी तरीके से सभी को बना लेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ प्लीज़ आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स, प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए मुझे। तो मैंने इसी तरीके से सभी को बना लिया है। अब यहाँ पे एक मैंने पैन तवा लिया है। अब यहाँ पे मैंने इसमें रिफाइन ऑयल यूज़ किया है, तीन चार चम्मच के करीब इसमें ऐड कर दिया है मैंने तेल। तेल गर्म हो गया है तो हम अपने सभी shami kabab के पीसेस को इसमें ऐड कर देंगे। देखिए यहाँ पे मैंने सभी को ऐड कर दिया है और इसमें लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे और तेल जो है साइड साइड पे आ गई है। तो इस तरीके से हम सबको साइड में कर देंगे और साइड में करने के बाद सबकी साइड को पलट लेंगे क्योंकि एक तरफ से जो है अच्छी सी फ्राई हो गई है तो दूसरे साइड पे से इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है फ्रेंड्स। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा और अपने फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कीजिएगा। तो देखिए हमारा बहुत अच्छा सा ये फ्राई हो गया है। इसे मैंने बहुत अच्छे से उलट पुलट के सब तरफ से अच्छे से फ्राई कर लिया है। लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे फ्राई किया है मैंने। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो आपको अब जितनी भी बनानी हो आप बना लीजिए, जितना यूज़ करना हो उसे बना के आप ये फ्राई करके यूज़ कर लीजिए और जो बच जाए उसे आप फ्रिज में दो से तीन दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। और बहुत ही ज़बरदस्त ही हमारी shami kabab बन के तैयार है। तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कैसी बनी आपकी रेसिपी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।